Greetings to all the listeners. I am Doctor Vaibhav Mathur, consultant neurologist and movement disorders and Parkinson's specialist working at Narayana Hospital, Jaipur. आज हम लोग डिस्कशन करेंगे एडवांस Parkinson's के ट्रीटमेंट के बारे में और DBS के बारे में। DBS के नाम से आपको पता है, इसका नाम है deep brain stimulation. Deep brain stimulation में हम लोग ब्रेन के अंदर दो छोटे-छोटे तार डाल के डोपामिन वाले एरियाज को एक पेसमेकर से करंट देते हैं। ये brain pacemaker surgery advance Parkinson's के लिए सबसे अच्छी ट्रीटमेंट है आज के समय पे। Parkinson's के जो Advance symptoms हैं उसमें आता है कंपन, हाथों का शेक करना जो कि कंट्रोल नहीं हो रहा है दवाइयों से या बहुत ज़्यादा देर दवाई का असर नहीं रह रहा है, धीमापन, आप बहुत स्लो हो जाते हैं, चलना फिरना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, पैरों का चिपकना ज़मीन से, और जकड़न, हाथों पैरों में बहुत ज़्यादा टाइटनेस आ जाना। तो इस तरह के symptoms Advanced Parkinsons को बहुत परेशान करते हैं। गोलियों का यूज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, दस दस बारह बारह गोलियां पेशेंट्स दिन की खाने लग जाते हैं और उसका असर अच्छा नहीं रहता। ऐसे समय पे अगर आप पेशेंट्स के इस तरह की ब्रेन पेसमेकर सर्जरी करते हैं तो there would be a great improvement in their mobility, in their hand movements, in their leg movements, और कहीं हद तक तो मूड भी काफ़ी अच्छा इंप्रूव कर जाता है। DBS के बारे में मैं कहूँगा तीन benefits DBS के होते हैं। आपका Off period बहुत अच्छा हो जाता है, आपके जो Extra Movement है या डिजीज के साइड इफेक्ट्स हैं, डिस्काइनेसियाज, वो चले जाते हैं, और आपका डोज जो है दवाइयों का वो 60 टू 70% नीचे आ जाता है। So overall DBS is the best treatment for advance Parkinson's.